तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आजकल इस टाइप की इमेजेस काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही हैं। जैसे यहाँ पे इंस्टाग्राम का लोगो, उसके ऊपर एक एनिमेटेड बॉय बैठा हुआ और आपका यूज़र नेम इंस्टाग्राम का यहाँ पे लिखा हुआ और आपके फॉलोअर भी यहाँ पे बैकग्राउंड में दिखा रहा है। कुछ इस टाइप की इमेजेस आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही हैं। आप इसमें लोगो भी चेंज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम की जगह व्हाट्सअप भी कर सकते हैं या फेसबुक या यूट्यूब भी कर सकते हैं। अपने हिसाब से आप इसमें कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं और अपना नाम अपने हिसाब से इसमें चेंज कर सकते हैं और आपके कितने फॉलोअर हैं वो भी यहाँ पे अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप कुछ इस टाइप की इमेज को जनरेट कर सकते हैं अपने नाम के साथ, अपने लोगों के साथ। इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया है और यहाँ पे आपने सर्च बॉक्स में टाइप करना है बिंग एआई इमेज जनरेटर। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिंग एआई इमेज जनरेटर। जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करते हैं तो पहली वेबसाइट आपको इसको ओपन कर लेना है, W W W dot Bing dot com. इसके अंदर आपने चले जाना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी आईडी क्रिएट करनी पड़ेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट में ही आपको ज्वाइन एंड क्रिएट वाला ऑप्शन दिखाई पड़ता है, तो यहाँ पे ज्वाइन एंड क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपसे साइन इन करने के लिए बोल रहा है, लेकिन आपके पास कोई आईडी तो इसकी है नहीं, तो इसमें आपने एक नई आईडी बनानी पड़ेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं नो अकाउंट क्रिएट वन वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे कोई भी अपनी ईमेल आईडी आपने डाल लेनी है। आपके पास जीमेल आईडी तो होगी ही, यहाँ पे अपनी आपने जीमेल आईडी डाल लेनी है। अदरवाइज आप अगर आपके पास कोई जीमेल आईडी नहीं है तो यहाँ पे आप अपने फ़ोन नंबर का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं use a phone number instead वाला ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस पर क्लिक करके आप अपना फ़ोन नंबर भी यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपना फ़ोन नंबर डाल लिया है। इसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे एक पासवर्ड आपने सेट कर लेना है। पासवर्ड सेट करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और अपना पहला नाम और लास्ट नाम यहाँ पे एंटर कर लेना है। नाम डालने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने दोबारा से क्लिक कर लेना है और यहाँ पे अपनी कंट्री आपने सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अगर इंडिया से हूँ तो यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लूंगा और इसी हिसाब से आपने अपनी बर्थ डेट सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कोई भी मंथ मैं यहाँ पे आपको दिखाने के लिए अभी सेलेक्ट कर रहा हूँ और कोई भी डेट रैंडमली मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे दोबारा से क्लिक कर लेना है। तो अभी आपकी आईडी क्रिएट हो रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपसे ये एक पजल सॉल्व करने के लिए बोल रहा है कि कोई रोबोट तो ये आपका काम नहीं कर रहा है, इसलिए कुछ इस टाइप से आपको एक पजल यहाँ पे सॉल्व करने के लिए बोल रहा है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। कुछ यहाँ पे इसने हमें पजल दे रखा है, ये यहाँ पे बोल रहा है कि इस हिसाब से इस एंगल पे इस गाड़ी का जो डायरेक्शन है वो सेट करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे उंगली के हिसाब से इस गाड़ी का भी डायरेक्शन इसमें सेट कर दिया है। आपके सामने कुछ अलग टाइप की इसमें पजल आ सकती है, तो यहाँ पे आपने इस पजल को सॉल्व कर लेना है। तो यहाँ पे अभी हमने ये पजल सॉल्व कर दी है। तो यहाँ पे हमने सबमिट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं दोबारा से ये हमें एंगल को मैच करने के लिए बोल रहा है। जहाँ पे ये उंगली का डायरेक्शन है उसी हिसाब से ये कार के डायरेक्शन को भी सेट करने के लिए बोल रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं हमने ये डायरेक्शन सेट कर दिया है। दोबारा से सबमिट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। कुछ इस हिसाब से ये दोबारा से आपको एक बार और ये चीज़ करने के लिए बोल रहा है। तो फटाफट से हम ये पांच बार आपको करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चीज़ आपको पांच बार करना है, फाइव टाइम्स यहाँ पे लिखा हुआ है। तो जल्दी से जल्दी हम यहाँ पे ये चीज़ अभी फाइव टाइम कर लेते हैं। पांच बार ये कंप्लीट करने के बाद आपका अभी वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी और ऑटोमेटिकली आप इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे, मतलब होम पेज पे आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस थ्री लाइन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका नाम कुछ इस तरह से दिखाई देगा, मतलब आपकी आईडी अभी क्रिएट हो चुकी है। तो यहाँ पे अभी आपने क्या करना है, यहाँ पे जो आपको टेक्स्ट, कुछ टेक्स्ट लिखने के लिए बोल रहा है तो यहाँ पे आपने ये इस हिसाब से कुछ टेक्स्ट इसमें पेस्ट कर देना है कि create a three D image of an animated character, कुछ इस हिसाब से आपने ये टाइप कर लेना है। मैंने ये पूरा टेक्स्ट है वो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है, चाहे तो आप यहाँ से इस टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ थोड़े से चेंजेस आपने करने हैं। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं सोशल मीडिया लोगो में आपने अपने सोशल मीडिया का नाम लिख लेना है। जैसे अगर मैं इंस्टाग्राम के लिए अपनी इमेज बनाना चाहता हूं तो यहाँ पे मैं इंस्टाग्राम लिख लूंगा, लेकिन अगर आप फेसबुक के लिए बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे इंस्टाग्राम की जगह आपने फेसबुक लिख लेना है या व्हाट्सअप लिख लेना है या यूट्यूब लिख लेना है, अपने हिसाब से आपने ये चेंज कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आपने चेंज करना है यहाँ पे मैंने डबल ब्रैकेट के अंदर इसको डाला हुआ है, तो आप इससे ईजिली समझ सकते हैं। थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करने पर यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने अपना नाम डाल लेना है। जैसे कुछ भी आपका नाम है, जैसे अगर इंस्टाग्राम में आपका नाम कुछ इस हिसाब से है तो यहाँ पे आपने ये अपना नाम डाल लेना है। यूट्यूब में आपका जो भी नाम है कुछ इस हिसाब से आपने अपना नाम डाल लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बाद आपके सब्सक्राइबर आपने डाल लेने हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको दिखाने के लिए एक मिलियन सब्सक्राइबर इसमें डाले हुए हैं। तो लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप नोट कर सकते हैं, मैंने इंस्टाग्राम में इसे इस इमेज को बना रहा हूँ तो इंस्टाग्राम में यहाँ पे सब्सक्राइबर नहीं होते हैं, तो इंस्टाग्राम में यहाँ पे फॉलोअर्स होते हैं, तो यहाँ पे मैं सब्सक्राइबर की जगह फॉलोअर्स लिख लूंगा। लेकिन अगर आपका यूट्यूब का बना रहे हैं तो यहाँ पे आपने फॉलोअर की जगह सब्सक्राइबर्स लिखना है। अपने हिसाब से कुछ अपना दिमाग लगा के यहाँ पे आपने चेंजेस करने हैं। और इसके बाद आपने क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। थोड़ा सा ये अभी प्रोसेसिंग हो रहा है, थोड़ी देर वेट करने के बाद यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं इसने इंस्टाग्राम की कुछ फोटोज हमारे सामने जनरेट कर दी हैं। जो भी फोटो आपको अच्छी लगती है उस पर आपने क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पे ये चौथी वाली फोटो मुझे कुछ ज्यादा ही अट्रैक्टिव लग रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा नाम भी यहाँ पे लिखा हुआ है और मैंने यहाँ पे डाला हुआ था कि वन मिलियन फॉलोअर करके, तो यहाँ पे वन मिलियन फॉलोअर्स भी यहाँ पे मेरे इस हिसाब से दिखा रहा है। यहाँ पे आप मिलियन फॉलोअर पूरा न लिख के वन एम फॉलोअर भी लिख सकते हैं, ये काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन अगर आपको ये चारों ही इमेज पसंद नहीं आ रही हैं तो यहाँ पे आपने क्या करना है, दोबारा से क्रिएट वाले ऑप्शन पे इसमें क्लिक कर लेना है। तो दोबारा से क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इसने दोबारा से अलग टाइप की कुछ और इंस्टाग्राम की हमारे सामने एआई जनरेटेड फोटोज क्रिएट कर दी हैं। अब इनमें से आपको जो भी अच्छी लगती है उसे आपने डाउनलोड कर लेना है। लेकिन अगर आपको इनमें से फिर भी कोई फ़ोटो अच्छी नहीं लग रही है तो दोबारा से आपको यहाँ पे क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो दोबारा से ये आपकी इमेज को जनरेट कर लेगा। एग्जाम्पल के लिए अगर ये वाली फ़ोटो मुझे अच्छी लग रही है तो इस पर मैं क्लिक कर लूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड वाला ऑप्शन दिखाई पड़ता है। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये वाली फ़ोटो अभी आपकी गैलरी में सेव हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरह से आप भी कुछ एआई जनरेटेड इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप या यूट्यूब की फ़ोटोज़ क्रिएट कर सकते हैं। धन्यवाद।